Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एंड बियॉन्ड सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आप लोगों तक एक्सक्लूसिवली फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आया जाता है। मतलब ये कि यहाँ कभी ऐसा नहीं होता कि आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के एक या दो चैप्टर एक्सेस करने के लिए मिले और उसके बाद आपसे ये बोला जाए कि भाई बचा हुआ कंटेंट अगर आपने देखना है तो उसके लिए या तो आपको किसी तरीके की कोई फीस देना पड़ेगी या कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains पर नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक सारा quality educational content exclusively free of cost लेकर आने के लिए, जिसकी मदद से आप लोग ना सिर्फ अपने एग्जामिनेशन में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें बल्कि साथ ही साथ आप लोग अपने करियर्स में अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर सकें, अच्छे अच्छे पदों पर पहुंचे एंड देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग भी अपना योगदान दें, आपका भी अपना कॉन्ट्रीब्यूशन हो। यही Magnet Brains का ध्येय है और इसी को ध्यान में रखकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। एंड इसी नोट में हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। तो आज का जो सेशन है एक इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा, इंटरेस्टिंग सेशन रहेगा एंड नॉलेजेबल सेशन रहेगा, प्लस एक फ्रूटफुल सेशन रहेगा। आज के सेशन में हम अपनी class 11 geography की जो हमारी किताब है इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, इसका पहला चैप्टर जिसका नाम है india location, या फिर इसका इस यूनिट का नाम जो है इंट्रोडक्शन है india location के बारे में, इस पर्टिकुलर चैप्टर के NCERT Solutions को डिस्कस करेंगे। अब इस चैप्टर के सारे टॉपिक्स के डिटेल एक्सप्लेनेशन वीडियोस भी पहले ही अपलोड हो चुके हैं, इसका वन शॉट रिवीजन वीडियो भी अपलोड हो चुका है, इसके एमसीक्यूज भी अपलोड हो चुके हैं। तो इसके साथ में जो है इस चैप्टर के रिस्पेक्ट में जितने भी कंटेंट आपको पढ़ना है वो कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद कुछ और देखने की जरूरत नहीं है। तो NCERT Solutions अब हम लोग शुरू करते हैं। दो चीजें हैं, एक तो हमको ये समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चंस किस तरीके से इस चैप्टर से पूछे जाने हैं, इस चैप्टर में सीबीएसई किस तरीके के क्वेश्चंस पूछ सकती है। दूसरी बात जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमें इस, सब, इस पर्टिकुलर को ये जो सेशन है इसमें NCERT Solutions करके हमें हमारे नॉलेज का एक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि कितना जो है अभी हमारा नॉलेज डेवलप हुआ है, कितना अभी हमें प्रिपरेशन और करनी है, कहां पर इस चैप्टर के रिस्पेक्ट में हम अभी कहां खड़े हैं, कितना हमें समझ में आया, कितना और समझना है। तो काफी कुछ सीखने को मिलेगा। And now without any further ado here we begin. चलें शुरू करते हैं एक्सरसाइज। तो पहला क्वेश्चन है question number one, choose the right answer from four alternatives given below. अब हमको चार अल्टरनेटिव्स दिए हुए हैं एक क्वेश्चन के, उसमें से हमको सही जवाब पकड़ना है। Which one of the following latitudinal extent is relevant for the extent of India's area. अब इंडिया के एरिया के रिस्पेक्ट में कौन सा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट रेलेवेंट है हमको ये बताना है। हमने पढ़ा था इस पर्टिकुलर चैप्टर में कि इंडिया का नदर्न मोस्ट लैटिट्यूड कौन सा है, सदर्न मोस्ट लैटिट्यूड कौन सा है। फिर हमने ये देखा था कि दोनों के बीच में लगभग लगभग 30 डिग्री का फर्क आ रहा है। इसी तरीके से हम लोगों ने eastern most and western most longitude भी चेक किए थे कि कौन कौन से हैं इंडिया के रिस्पेक्ट में, और उसके बाद में फिर हमने ये देखा था कि इनके बीच में जो है लॉन्जिट्यूडनल डिस्टेंस भी लगभग 30 मिनट्स के आसपास आ रहा था। तो हमको यही बताना है कि नॉर्थ का हमारा जो नदर्न मोस्ट लैटिट्यूड है वो कौन सा है और साउथ का जो आपका सदर्न मोस्ट लैटिट्यूड है वो कौन सा है। दोनों चीज़ें जो हमको बतानी है। चलें देखते हैं। तो ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, इसमें जो सही जवाब है वो है आपका option number B, eight degree four minutes north to thirty seven degree six minutes north. ये जो है आपका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है इंडिया के रिस्पेक्ट में। तो पहले सवाल का सही जवाब हो जाएगा eight degree four minutes north to thirty seven degree six minutes north. चले आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following countries shares the longest land frontier with India. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन से देश का जो है सबसे लंबा बॉर्डर हिंदुस्तान के साथ में ज़मीन पर लगता है। ज़मीनी बॉर्डर जो है, लैंड का जो बॉर्डर है वो सबसे लंबा बॉर्डर इनमें से किसके साथ में लगता है, अब ये बताना है। ऑप्शंस हैं बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, म्यांमार। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बांग्लादेश। कई लोगों को आश्चर्य लग सकता है, मगर अगर आप मैप ध्यान से देखें तो क्योंकि बांग्लादेश के साथ में इंडिया की बॉर्डर लगभग लगभग एक उनका जो आ, कुछ इस तरीके से जो है आपका कवर अप करती है, पश्चिम बंगाल, असम, काफ़ी बड़ा इलाका जो है नॉर्थ ईस्ट के काफ़ी पोर्शन से टच करती है, तो पूरी बाउंड्री आप गिनोगे तो ओवरऑल वो सबसे लंबी बॉर्डर है। ये याद रखिएगा, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कईयों को लगता है कि चाइना या पाकिस्तान के साथ में सबसे लंबी बॉर्डर है। सबसे लंबी बॉर्डर हमारी किसके साथ में है? हमारी सबसे लंबी बॉर्डर है बांग्लादेश के साथ में, इसको याद रखिएगा। तो इनमें से कौन सा देश सबसे लंबी, सबसे लॉन्गेस्ट लैंड फ्रंटियर इंडिया के साथ में शेयर करता है? ऑप्शन है बांग्लादेश। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following countries is larger in area than India. अब अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सा देश एरिया के रिस्पेक्ट में, एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इंडिया से बड़ा है। ऑप्शन है चाइना, इजिप्ट, फ्रांस, ईरान। इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं कहने के लिए, ऑप्शन है चाइना। हमने देख रखा था कि इंडिया सेवन्थ लार्जेस्ट नेशन है बाय एरिया अगर आप देखेंगे, और हमारे पास पूरी दुनिया का लगभग 2.4% एरिया जो है आता है, या फिर पूरी दुनिया का जो टोटल एरिया है या फिर पूरे ग्लोब का जो टोटल एरिया है उसका लगभग 2.4% हमारे पास में है। अब यहाँ पर हमने आ, ये देखा था कि हमसे ज़्यादा बड़े देश बाय एरिया कौन कौन से हैं। सबसे पहले रशिया है, फिर कनाडा है, तीसरे नंबर पे थोड़ा डिस्प्यूट है कि चाइना है या यूनाइटेड स्टेट्स है, तो हम लोग तीसरे पे चाइना मान लेते हैं, चौथे पे यूनाइटेड स्टेट्स, पांचवें पे आपका पांचवें पे ब्राज़ील आता है, छठवें पे ऑस्ट्रेलिया आता है और सातवें नंबर पर हमारा देश आता है। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए चाइना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following longitudes is the standard meridian of the India. अब हमको ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो लॉन्जिट्यूड है वो इंडिया का स्टैंडर्ड मेरिडियन है। ऑप्शंस आपके सामने हैं 69 degree 30 minutes east, 82 degree 30 minutes east, 75 degree 30 minutes east and 90 degree 30 minutes east. तो इसका सही जवाब क्या है? 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट। ये लॉन्जिट्यूड को हम लोगों ने अपने देश का स्टैंडर्ड मेरिडियन माना है और जो इसका टाइम है वो हम लोग पूरे देश के लिए लेकर चलते हैं। जैसे कि इस वक्त जब मैं आप ये मेरा लेक्चर सुन रहे हैं, इस वक्त भी कोई ना कोई टाइम तो हो रहा होगा, तो जो भी टाइम आपकी घड़ी में हो रहा है या जो भी टाइम वगैरह पे आप इसको देख रहे हैं वो टाइम जो है ये पर्टिकुलर स्टैंडर्ड मेरिडियन का टाइम है, यानी कि जितना टाइम इस मेरिडियन पे हो रहा है वो हमारी घड़ियों में बज रहा है इस वक्त, यानी कि जो इसका टाइम है वो हम लोग अपने देश का, पूरे देश के लिए जो है स्टैंडर्ड टाइम लेकर चलते हैं। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से अपने को सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, answer the following questions in about thirty words. अब अपने को जवाब ये देना है कि अपने को ये जो सवाल है इसका जवाब लगभग तीस शब्दों में जो है अपने को देना है। चलें, देखते हैं पहला question, does India need to have more than one standard time? If yes, what do you think, why do you think so? तो भाई मेरा जवाब यह है कि हाँ, मुझे लगता है कि इंडिया को एक से ज़्यादा स्टैंडर्ड टाइम की ज़रूरत है। हम लोगों ने क्या देखा था कि अगर कोई पर्टिकुलर देश है और वो एक पर्टिकुलर लॉन्जिट्यूड को अपना, अगर अपना स्टैंडर्ड मेरिडियन मान लेता है तो पूरे देश के लिए फिर इस लॉन्जिट्यूड पे जो टाइम है वो उस पूरे देश का जो है स्टैंडर्ड टाइम लेकर चला जाता है, ठीक है। मगर कई सारे बड़े देश ऐसे होते हैं जैसे रशिया हो गया, जिसको लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट, जिसका आप इस तरह से देखोगे अगर हॉरिजॉन्टली उसका एक्सटेंट बहुत ज़्यादा है। अब अगर वो कोई से भी एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड मेरिडियन पकड़ ले, एग्जैक्टली बीच में अगर वो एक स्टैंडर्ड मेरिडियन ले ले, तो भी उसके एक्सट्रीम एंड्स पे रहने वाले लोगों के लिए इस स्टैंडर्ड मेरिडियन के टाइम के साथ में काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर वो एक्सट्रीम लेफ्ट में या फिर एक्सट्रीम राइट में कोई मेरिडियन पकड़ ले तो बचे हुए देश को, को दिक्कत हो जाएगी। तो इस समस्या का हल करने के लिए उन्होंने किया यह कि कई सारे क्षेत्रों के अलग अलग स्टैंडर्ड मेरिडियन बना दिए और उनके देश में कई सारे अलग अलग टाइम जोन्स जो हैं वो बनाकर उन्होंने तैयार कर दिए। अब इंडिया में भी जो है ये, इंडिया में भी हालांकि हम लोग एक ही पर्टिकुलर मेरिडियन लेकर चलते हैं, हमारे यहाँ एक ही टाइम जोन है, मगर फिर भी अगर आप देखोगे तो नॉर्थ से लेके आपका ईस्ट से लेके साउथ तक में जो है लगभग दो, ईस्ट से लेके वेस्ट तक में लगभग दो घंटे का जो है टाइम टाइम डिफरेंस जो है आपको देखने को मिलता है। तो इसके चलते कई बार जो है बड़ी ऊहापोह की स्थिति क्रिएट हो जाती है। तो यस, मेरा मानना है या फिर एक जनरल कंसेंसस है कि हमारे यहाँ कम से कम दो टाइम जोन्स होने चाहिए, क्योंकि ईस्ट इंडिया में जिस वक्त आपका एक ठीक ठाक मात्रा में सिग्निफिकेंट पोर्शन आपके दिन का ख़त्म हो जाता है, तब भी आपके वेस्टर्न इंडिया में आपकी एक्टिविटीज़ वगैरह चल रही होती हैं। अब पता चला कि जिस वक्त अरुणाचल और नागालैंड और नॉर्थ ईस्ट के लोग जो हैं सारा काम वगैरह करके अब घर पहुंच गए, डिनर वगैरह खा के अपने बेड में हैं, सोने की तैयारी कर रहे हैं, उस वक्त वेस्ट इंडिया में अगर आप बात करेंगे तो वो भी काम वगैरह चल रहा है और अभी भी जो है सारी चीज़ें वगैरह हो रही हैं। अब ऐसी परिस्थिति में अगर एकदम ईस्ट में और वेस्ट में रहने वाले लोगों को कोई अगर डीलिंग वगैरह करनी हो तो फिर काफ़ी दिक्कत हो जाएगी, टाइम डिफरेंस वगैरह के चलते काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। तो इसमें कोई शक की बात नहीं है कि मुझे ऐसा लगता है, मेरा अपना ओपिनियन है कि आपको जो है दो कम से कम दो टाइम जोन्स की ज़रूरत है, एक ईस्ट इंडिया के लिए और एक आपका वेस्ट इंडिया के लिए स्पेसिफिकली। और और ऐसा भी नहीं है कि हम लोग कोई एक यूनिक देश हैं जो इस तरीके की बात कर रहे हैं, कई सारे देश हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो गया, कनाडा हो गया, रशिया हो गया, ये लोग जो हैं इस तरीके का एक स्टैंडर्ड टाइम लेकर नहीं चलते। इनके पास में कई सारे जो हैं आपके टाइम जोन्स हैं, इनके कई सारे जो हैं आपके स्टैंडर्ड टाइम्स होते हैं आपके अलग अलग टाइम जोन्स वगैरह के। वजह यह है कि इनका आपका जो लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और एक पर्टिकुलर मेरिडियन को अगर ये स्टैंडर्ड लेकर चलेंगे तो उसकी मदद से इनका काम चल नहीं पाएगा। एक पर्टिकुलर मेरिडियन को अगर स्टैंडर्ड मेरिडियन मानकर ये लोग अपना काम वगैरह करेंगे तो फिर ये बहुत लंबा जो ये कन्वीनियंटली अपना देश चला नहीं सकते हैं। तो इसके चलते इन्होंने कई सारे आपके टाइम जोन्स बना रखे हैं। अब हमारा भी जो लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट है वो 30 डिग्री के आसपास है, इसलिए सबसे ज़्यादा एडवाइजेबल यही रहेगा, इसलिए सबसे सही चीज़ यही रहेगी कि हम लोग भी जो है एक से ज़्यादा स्टैंडर्ड टाइम जोन्स या फिर कम से कम दो टाइम जोन्स बनाएं, दो स्टैंडर्ड टाइम्स लेकर चलें, तो जो है परिस्थितियां हमारे यहाँ ज़्यादा ठीक रहेंगी। ज़्यादा प्रैक्टिकल तरीके से हमारे देश के जो एकदम एक्सट्रीम हिस्से हैं, एकदम एक्सट्रीम वेस्ट हो गया, एक्सट्रीम आपका ईस्ट हो गया, ये अपना काम वगैरह चला सकेंगे। चले आगे बढ़ते हैं। अगला है what are the implications of India having a long coast line. अब हमको ये बताना है कि हिंदुस्तान के पास में जो लंबी चौड़ी आपकी कोस्ट लाइन है, जो तट रेखा है, इसके अपने क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, क्या इंप्लीकेशंस हैं, क्या इसके कंसिक्वेंसेस हैं, इसके बारे में अब हमको बातचीत करनी है। तो देखिए इंडिया की टोटल कोस्ट लाइन की अगर लेंथ देखें तो वो 7516.6 किलोमीटर है, 7516.6 kilometres. India is a southward uh, extension of the Asian continent. The trans-Indian Ocean routes which connect the countries of Europe in the west and the countries of East Asia provides a strategic central location to India. अब इंडियन ओशियन में अगर हम इंडिया की बात करें तो एशियन कॉन्टिनेंट का साउथवर्ड एक्सटेंशन आप इंडिया को मान सकते हैं, या फिर साउथ एशिया का या एशियन कॉन्टिनेंट का वो इलाका जो साउथ की तरफ में इंडियन ओशियन में एक्सटेंडेड है उसको आप इंडिया, उसको जो है आप उसको आप इंडिया की कैटेगरी में कैटेगराइज कर सकते हैं। अब इंडियन ओशियन में जो हमारा पोजीशन है वो कुछ इस जगह पर है कि हम आपका चाहे यूरोप से ईस्ट एशिया की तरफ में जा रहे हो, चाहे ईस्ट एशिया से आपका यूरोप की तरफ जा रहे हो, चाहे इन सारे देशों के बीच में जो है इंडिया हमेशा पड़ेगा। अगर आप लेट से अफ्रीका से चलना शुरू करते हैं और आप साउथ ईस्ट एशिया या ईस्ट, या फिर ईस्ट एशिया की तरफ में जा रहे हैं, चाइना की तरफ में जा रहे हैं, तो इंडिया रास्ते में पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आप यूरोप से भी चलते हैं, चाहे मेडिटेरेनियन सी से होते हुए आए, स्यूज कैनाल से, फिर रेड सी से, तो भी आपको इंडियन ओशियन से होकर जाना पड़ेगा, या फिर अरेबियन सी, इंडियन ओशियन से होते हुए जाना पड़ेगा। या फिर अगर आप ईस्ट से चल के यूरोप की तरफ में जाएंगे, अफ्रीका की तरफ में जाएंगे, तो भी इंडिया से होकर आपको जाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब यह है कि हमारी जो इंडियन ओशियन में पोजीशन है वो बड़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, बड़ी सेंट्रल लोकेशन है। और इस लोकेशन के चलते आप चाहे ईस्ट की बात कर लें, चाहे आप वेस्ट की बात कर लें, चाहे आप अफ्रीका की बात कर लें, चाहे आप यूरोप की बात कर लें, साउथ ईस्ट एशिया की बात कर लें, किसी की भी बात कर लें, सबके साथ में हमारे क्लोज कॉन्टैक्ट्स हैं। क्योंकि कोई भी अगर आप किसी भी तरफ से किसी भी तरफ जाना चाहे, हमारी लोकेशन ऐसी है कि हम रास्ते में पड़ेंगे पड़ेंगे। तो क्योंकि हमारा जो है पर्टिकुलर लोकेशन इस तरीके का है कि आप चाहे ईस्ट से वेस्ट जा रहे हो, चाहे वेस्ट से ईस्ट आ रहे हो, हमारा हम रास्ते में आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। तो एक स्टॉपेज वगैरह जो है वो होता ही होता है। इन सब चीज़ों के चलते अभी से नहीं, पुराने टाइम पीरियड से भी हमारा जो है अच्छा खासा क्लोज कॉन्टैक्ट जो है पूरे अलग अलग क्षेत्रों के साथ में बना हुआ है। वेस्ट एशिया हो गया, अफ्रीका हो गया, यूरोप हो गया, और बाकी जितने भी आपके अलग अलग क्षेत्र हैं सबके साथ में हमारे अच्छे कॉन्टैक्ट्स वगैरह बने हुए हैं। किसी दूसरी देश की अगर आप बात करेंगे, no other country has a long coast line on the Indian Ocean as India has, and indeed it is India's eminent position in the Indian Ocean which justifies the naming of an ocean after it. In fact Indian Ocean की अगर आप बात कर लें तो कोई दूसरा देश ऐसा आपको देखने को नहीं मिलता जिसकी इतनी लंबी कोस्ट लाइन हो जितनी हमारी है। एंड हमारी जो पोजीशन है, हमारा जो इंपॉर्टेंस है, जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन इंडियन ओशियन में हमारी पड़ती है, उसी के चलते कहीं ना कहीं हमारे नाम पर इंडियन ओशियन का नाम भी जो इंडियन ओशियन रखा गया है वो जस्टिफाई होता है। कोई दूसरा देश आपको ऐसा दुनिया में नहीं मिलता जिसके नाम पर एक पूरे के पूरे ओशियन का नाम रखा गया हो सिवाय हमारे। तो इंडियन ओशियन नाम जो है ये कहीं ना कहीं जस्टिफिक ये जो जस्टिफिकेशन है कि भाई एक देश के नाम पर आप एक ऐसे पूरे के पूरे समुद्र का नाम या महासागर का नाम कैसे रख सकते हो, जवाब यही है कि लोकेशन इतनी ज्यादा सेंट्रल है इंडियन ओशियन में कि आप कोई भी गतिविधि करो हिंदुस्तान इक्वेशन में आएगा, और क्योंकि हिंदुस्तान इक्वेशन में आएगा इसलिए ये जस्टिफिएबल है, ये लॉजिकल है कि आप इंडियन ओशन को भी जो है या फिर इस ओशियन को भी जो है इंडियन ओशियन के नाम से, इस देश के नाम से जाने। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। How is the latitudinal spread of India advantageous to her. अब हमको ये बताना है कि इंडिया का जो लैटिट्यूडनल स्प्रेड है वो हमारे लिए किस तरीके से एडवांटेजियस है, या हिंदुस्तान का जो लैटिट्यूडनल स्प्रेड है, जो हमारे लैटिट जो हमारा एक्सट्रीम आपका नॉर्थ में जो लैटिट्यूड है उससे लेके एक्सट्रीम साउथ तक के जो लैटिट्यूड का हमारा एक पूरा का पूरा स्प्रेड है, आपको एकदम एक्सट्रीम जो लैटिट्यूड नॉर्थ में देखने को मिल रहा है और साउथ में देखने को मिल रहा है, इसके बीच की जो हमारी पोजीशन है, ये जो आपका दो लैटिट्यूड्स हैं इसके बीच में जो अलग अलग लैटिट्यूड्स वगैरह और पढ़ेंगे, इन सब चीज़ों का हमारे ऊपर कैसे प्रभाव पड़ता है, ये हमारे लिए कैसे एडवांटेजेस हैं, इसके बारे में बात करते हैं। तो इस सवाल का जवाब आप ऐसे दें कि भैया कुल मिलाकर तीन मेजर एडवांटेज आपको लैटिट्यूडनल एक्सटेंट के देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है Tropic of Cancer. Tropic of Cancer जो है इसका ये 23 एंड हाफ डिग्री या साढ़े तेईस डिग्री का जो है लैटिट्यूड है, और ये हिंदुस्तान के बीच में से गुजरता है, या यूं बोलना चाहिए कि ये इंडिया को लगभग लगभग इक्वली दो बराबर पार्ट्स में जो है डिवाइड कर देता है। जो इसके नीचे का सदर्न पार्ट है वो ट्रॉपिकल जोन में चला जाता है, जबकि नदर्न पार्ट जो है वो पूरी तरीके से टेम्परेट जोन में आ जाता है। कई बार इस टेम्परेट जोन को सब ट्रॉपिकल जोन भी बोला जाता है और कई बार इसको वार्म ट्रॉपिकल जोन भी बोला जाता है। तो क्योंकि हमारे देश में अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है हमको दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा है, पहला आपका जो है वो टेम्परेट जोन है और दूसरा जो है आपका ट्रॉपिकल जोन है। इसके चलते हो ये रहा है कि हमारे पास में टेम्परेट जोन की जोन की भी जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं क्लाइमेट की वो देखने को मिलती हैं, ट्रॉपिकल जोन की भी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो हमको देखने को मिलती हैं। इसी के चलते हिंदुस्तान में गजब की आपको बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है। एक्सेप्शनल अमाउंट में जो है इंडिया में बायोडाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है। ठीक है जी, इंडिया में एक्सेप्शनल अमाउंट में आपको बायोडाइवर्सिटी मिलने की वजह यह है, हमारे यहाँ दो तरीके के जो है आप कह सकते हैं, हमारे जो हिंदुस्तान के दो बड़े बड़े क्षेत्र जो है, पूरा आप एक ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर का नॉर्थ ले लें तो वो आपका वार्म टेम्परेट जोन में आ जाता है, सब ट्रॉपिकल जोन में आ जाता है, और और अगर आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे की बात कर लें साउथ के इलाके की, तो वो पूरा का पूरा ट्रॉपिकल जोन में आ जाता है। और इतना ये जो वेरिएशन इसके चलते जो है आपको बायोडाइवर्सिटी में वेरिएशन देखने को मिलता है। अब यहाँ पे क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी जो आती है इसके भी अपने बहुत सारे एडवांटेजेस वगैरह होते हैं। जैसे कि अगर आप नीचे साउथ में चले जाएं तो आपको एकदम अलग तरीके का एनवायरनमेंट देखने को मिलता है, और जैसे जैसे आप अंदर कॉन्टिनेंट की तरफ में आए तो आपको क्लाइमेट्स में जो है काफी सारे चेंजेस एंड वेरिएशंस वगैरह देखने को मिलते हैं, जो हम लोग आगे बातचीत करेंगे, जिनके बारे में भी हमको आगे पढ़ना भी है फर्दर चैप्टर्स में। जैसे जैसे हम लोग कन्याकुमारी से जम्मू कश्मीर की तरफ मूव करना शुरू करते हैं तो दिन और रात के बीच में जो है ड्यूरेशन जो है वो बढ़ता चला जाता है और लगभग साढ़े चार घंटे का फर्क आ जाता है। Depending upon season maximum difference जो है दिन और रात के बीच में साढ़े चार घंटे का जो है आपको देखने के लिए मिलता है, साढ़े चार घंटे के आसपास का फर्क क्रिएट हो जाता है। And we have places of all climates, it makes India subcontinent. And इस पर्टिकुलर चीज के चलते आपको लगभग हर तरीके का क्लाइमेट जो है इंडिया में देखने को मिलता है। बर्फ भी गिर रही है, रेगिस्तान भी है, ट्रॉपिकल कंडीशंस भी देखने को मिलती हैं। नॉर्थ ईस्ट में आपको बाकायदा एकदम अलग माहौल देखने को मिलता है। सेंट्रल इंडिया की बात की जाए तो यहाँ की अलग कहानी है, नॉर्थ में अलग, मैदानी इलाके अलग हैं, हर तरीके की चीजें जो है आपको देखने को मिलती हैं। यहाँ पे आपका सॉल्ट वाटर की लेक्स भी हैं, स्वीट वाटर की लेक्स भी हैं, टेक्टोनिक ओरिजिन के पहाड़ भी देखने को मिलते हैं, और पेनिनसुलर प्लेट्यू जो एकदम अपने आप में स्टेबल है वो भी देखने को मिलती है। दस तरीके की कैरेक्टरिस्टिक्स जो आपको देखने को मिलती हैं वो इंडिया को अपने आप में कहीं ना कहीं एक, एक क्या कहना चाहिए, मतलब अपने आप में एक सब एक सब कॉन्टिनेंट बनाता है, एक कॉन्टिनेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स देता है, और उसी के चलते हिंदुस्तान का जो पूरा इलाका है इसको भारतीय उपमहाद्वीप या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट के नाम से जाना जाता है। चलें आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, while the sun rises earlier in the east say Nagaland and also sets earlier, how do the watches at Kohima and New Delhi show the same time? तो इसमें सवाल ये पूछा गया है कि नॉर्थ ईस्ट की अगर आप बात कर लें, लेट्स से एक नागालैंड हम लोग ले लेते हैं, सूरज यहाँ पर जल्दी उगेगा, ऑब्वियस सी बात है जल्दी सेट हो जाएगा, यानी कि जल्दी उगेगा और जल्दी अस्त होगा। तो फिर भले अब यहाँ पे मतलब अगर आप दिल्ली की बात कर लें तो दिल्ली के की अपेक्षा कोहिमा जो है या नागालैंड का जो इलाका है, क्योंकि यहाँ पे दिन जल्दी शुरू हो रहा है और जल्दी खत्म हो रहा है, तो दिल्ली में इसके रिस्पेक्ट में दिल थो, दिन थोड़ा सा लेट शुरू होगा और थोड़ा सा लेट खत्म होगा। तो उसके बाद में भी अगर आप दिल्ली में भी बात कर लें या कोहिमा में भी बात कर लें, नागालैंड की जो राजधानी है, आपको यहाँ पर टाइम ड्यूरेशन, आपको यहाँ पर जो टाइम घड़ियों में है वो सेम क्यों देखने को मिलता है? अजीब सी बात नहीं लगती आपको कि दिल्ली में अभी रात है, लोग सो रहे हैं, एंड वहां पर भी घड़ी अगर आप उठा के देखोगे तो छह बज रहे होंगे, और कोहिमा में भी अगर आप या फिर चलें और थोड़ा सा पहले जाते हैं कि दिल्ली में अभी जो है चार बज रहे हैं या पांच बज रहे हैं, रात है और लोग सो रहे हैं, ठीक है जी। और उसी वक्त पे अगर आप नागालैंड की बात करें, वहां पर भी जो है पांच बज रहे हैं, चार बज, साढ़े चार, पांच बज रहे हैं, और दिन एकदम निकल कर आ गया है, सूरज जो एकदम आपका अच्छी खासी रोशनी हो गई है, सूरज चढ़ आया है और लोग बागों ने अपनी एक्टिविटीज जो है वो शुरू कर दी हैं। तो एक तरफ तो यह है कि पूरा आपकी रोशनी हो गई, उजाला हो गया है, और एक जगह भी सूरज उगा भी नहीं है, लोग अभी भी सो रहे हैं, एक जगह आपका जो है गतिविधियां शुरू हो गई हैं। मगर दोनों जगह अगर आप देखोगे तो आपको घड़ियों में टाइम सेम देखने को मिलेगा। तो ऐसा क्यों है? इसका जवाब हम लोग इस तरह से देंगे कि while the sun rises earlier in the east say Nagaland and also sets earlier, but the watches at Kohima and New Delhi show the same time because India follows one standard time all over its land. तो इसका जवाब क्या देंगे कि भले ही आपके नागालैंड में एग्जाम एग्जाम्पल के लिए नॉर्थ ईस्ट की बात कर लेते हैं और उसमें नागालैंड उठा लेते हैं, यहाँ पे भले ही आप आ, देख लें कि दिन और आपका जो जल्दी शुरू होकर जल्दी खत्म हो जाता है दिल्ली की अपेक्षा, मगर फिर भी दोनों जगहों पर टाइम जो है वो सेम है। उसकी वजह यह है कि इंडिया पूरे देश के लिए, पूरी अपनी जितनी भी जमीन है, धरती है, भूमि है, उसके लिए एक स्टैंडर्ड टाइम फॉलो कर कर चलता है।
It is time shown at standard meridian of the India. और ये जो टाइम है वो कौन सा टाइम है? जो हमारे स्टैंडर्ड मेरिडियन पे शो होता है। 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट का जो हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन है, 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट का जो हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन है, इसका जो टाइम है वो पूरे देश के लिए हम लोग लेकर चलते हैं। तो चाहे आप कोहिमा में हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे गुजरात में हो, राजस्थान में हो, जो टाइम हमारी घड़ियों में हो रहा होता है वो इस पर्टिकुलर मेरिडियन का टाइम है। जितना टाइम इस पर्टिकुलर मेरिडियन पे हो रहा है उतना टाइम हम लोग लेकर चलते हैं। There is a general understanding among the countries of the world to select the standard meridian in multiples of 7 degree 30 minutes of the longitude. Hence, 80 degree 30 minutes east is chosen as the standard meridian of India, and the time along the standard meridian of India passing through the Mirzapur is taken as the standard time for the whole country. अब आपके जो दुनिया के अलग-अलग देश हैं उनके बीच में एक जनरल अंडरस्टैंडिंग है कि भाई कोई भी दो देश वगैरह जो हैं, लेट से दो देश आपके साथ सटे हुए देश हैं, बॉर्डर लगा हुआ है, तो आपकी जनरल अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपको अपने देश की जो स्टैंडर्ड मेरिडियंस लेनी है इनके बीच में 60 डिग्री 30 मिनट्स का फर्क होना चाहिए या फिर 60 डिग्री 30 मिनट्स के मल्टीपल्स में फर्क होना चाहिए। 14 डिग्री 60 मिनट्स का हो गया, 21 डिग्री 90 मिनट्स का हो गया, इस तरीके से आपको मल्टीपल्स में या तो 60 डिग्री 30 मिनट्स के डिफरेंस और लॉन्जिट्यूड्स के बीच में जिनको आप स्टैंडर्ड मेरिडियन बनाना चाहते हो, या फिर कम से कम 60 डिग्री 30 मिनट्स का फर्क हो। इससे होगा ये कि आपके जो देश हैं दोनों, उनके बीच में जो टाइम ड्यूरेशन, टाइम ड्यूरेशन बनेगा या टाइम डिफरेंस बनेगा वो या तो घंटों के मल्टीपल में बनेगा या फिर वो आधे घंटे के मल्टीपल में बनेगा या फिर घंटे और आधे घंटे के कॉम्बिनेशन के मल्टीपल में बनेगा। ये मतलब इसका ये बनता है कि लेट्स से अगर हम तीन देश उठा लें, एक आपका पाकिस्तान ले लेते हैं, एक इंडिया ले लेते हैं और एक बांग्लादेश ले लेते हैं, तो बांग्लादेश का टाइम हमारे टाइम से एग्जैक्टली आधा घंटा आगे चल रहा है, पाकिस्तान का टाइम हमारे टाइम से एग्जैक्टली आधा घंटा पीछे चल रहा है। वजह यह है कि हमारे जो स्टैंडर्ड मेरिडियंस हैं इनके बीच में जो डिफरेंस है वो 60 डिग्री 30 मिनट के, या तो 60 डिग्री 30 मिनट का है या फिर 60 डिग्री 30 मिनट के मल्टीपल्स में आपको डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। तो नतीजा यह है कि अगर हमारे यहां 12 बज रहे हैं तो बांग्लादेश में 12:30 बज रहे होंगे और पाकिस्तान में 11:30 बज रहे होंगे। ये एक जो पर्टिकुलर चीज है, ये हम ये ये जो पर्टिकुलर चीज है इसलिए है क्योंकि आपके अलग-अलग देशों के बीच में कंसेंसस है कि भाई आपका जो स्टैंडर्ड मेरिडियन रहेगा वो 60 डिग्री 30 मिनट के लॉन्जिट्यूड का डिफरेंस आपके बाद वाले के साथ में या तो रखेगा या फिर उसके मल्टीपल में जो है डिफरेंस रखेगा। अब इस सारी बात को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने जो है 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट का जो आपका मेरिडियन है इसको हम लोगों ने अपने देश के लिए स्टैंडर्ड मेरिडियन माना है और पूरे देश का जो और ये जो आपका स्टैंडर्ड मेरिडियन है मिर्जापुर के आसपास से निकल कर जाता है और इसका जो टाइम है वो हम लोग पूरे देश के लिए जो है स्टैंडर्ड टाइम लेकर चलते हैं। तो इसके वजह, इसका, इसकी वजह से आप चाहे कोहिमा में देख लें, चाहे आप दिल्ली में देख लें, आप जहां पर भी देख लें, आपको जो टाइम ड्यूरेशन है वो सेम देखने के लिए मिलेगा। तो इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये बात मैंने भी थोड़ी देर पहले भी कही थी, फिर रिपीट कर रहा हूं, जो टाइम आपकी घड़ी में हो रहा है, जो टाइम मेरी घड़ी में हो रहा है वो सेम है, मगर ये टाइम जो है एक्चुअल में किस, ये टाइम है किसका, जो हमारी स्टैंडर्ड मेरिडियन है उसका टाइम है। तो इस वक्त जितना भी टाइम हो रहा है हिंदुस्तान के किसी भी इलाके में वो उसकी, वो हमारे देश की जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है उसका टाइम है। चलें तो इसी के साथ में आपके जो ncert के क्वेश्चंस वगैरह हैं पहले चैप्टर के वो समाप्त होते हैं एंड इसी के साथ में अपना सेशन जो है वो भी समाप्त होता है। मगर एंड करने के पहले एक बात बताना चाहूंगा, जैसा कि मैंने आपको सेशन की शुरुआत में बताया था कि Magnet Brains पर सारा क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है, तो आपको यहाँ पे किसी तरीके का कोई पैसा वगैरह कुछ पे करने की जरूरत नहीं है। आप सारा का सारा content 100% free of cost watch कर सकते हैं। सारा हाई क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट जिसमें सीबीएसई इंग्लिश मीडियम का सारा कंटेंट आता है क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सारे, हिंदी मीडियम का सारा कंटेंट आता है सीबीएसई में, यूपी बोर्ड हो गया, बिहार बोर्ड हो गया, NTSE, olympiad, common university entrance test, spoken English और भी इसके अलावा काफी सारी चीजें जो है जो आपके काम की हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है। अगला क्वेश्चन आप मुझसे ये पूछोगे कि भाई इसको देखा कैसे जा सकता है, इसको एक्सेस कैसे कर सकते हैं। इसका जवाब ये है, आप इसे तीन तरह से एक्सेस कर सकते हैं। एक तो आप इसे यूट्यूब का जो हमारा चैनल है उस पर जाकर देख लें, दूसरा आप इसे हमारा जो वेबसाइट है Magnet Brains की उस पर जाकर एक्सेस कर सकते हैं, और तीसरा आप इसे Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर कर उस पर भी जो है देख सकते हैं। ये आपके ये सारा का सारा कंटेंट आपके मोबाइल फोन पर भी चल जाएगा, आपके टैबलेट पर भी चल जाएगा, आपके पीसी पर भी चल जाएगा। तो इसको देखें, इसकी मदद से एडवांटेज लें और इसकी मदद से अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन जो है उसको अच्छे से अच्छा बनाएं। अब हम समझते हैं कि एक वीडियो आप एक बार देखोगे, दो बार देखोगे, तीन बार देखोगे, बार बार कितनी बार देख लोगे आखिर अल्टीमेटली आपको रिवीजन करना है। एक बार आपने समझ लिया कंसेप्ट वगैरह तो आपको जरूरत पड़ेगी नोट्स की। तो ये जो नोट्स वगैरह हैं ये भी आपको अवेलेबल करवाए जाते हैं, हार्ड कॉपी बुक्स के फॉर्म में भी और सॉफ्ट कॉपी ई बुक्स के फॉर्म में भी आपको ये नोट्स अवेलेबल करवाए जाते हैं। इनके भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डले हुए हैं, तो इनको भी आप देख सकते हैं, इनकी मदद से आप इनको भी जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो जितना हो सके इस वेंचर का फ़ायदा उठाएं, इसकी मदद से अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को जितना हो सके उतना ज़्यादा एज दें, अच्छे से अच्छा परफॉर्म करते चलें, बढ़िया से बढ़िया जो है अपने एग्जामिनेशन के रिस्पेक्ट में नॉलेज को गेन करें, अच्छे मार्क्स स्कोर करें एंड जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। इसी नोट पे आज का सेशन खत्म करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जब हम लोग नेक्स्ट आपका जो चैप्टर है इसके ncert Solutions को डील करेंगे। तब तक के लिए ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें। थैंक यू, जय हिंद।